एडीएम कैसे बने? एडीएम बनने के लिए देनी होती है कौन सी परीक्षा? पास होने पर आखिर कितनी मिलती है सैलरी? आइए बताते हैं डिटेल में। हम में से अधिकांश लोग एडीएम शब्द तो सुने ही होंगे, लेकिन बहुत ही कम लोगों को इसके बारे में अच्छे से पता है। आमतौर पर एडीएम को एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या उप समाहर्ता भी कहा जाता है। इस पद के लिए सीधी भर्ती नहीं होती है।
आपकी फिटनेस का राज क्या है?
एशवेल रस ये एक ही बॉटल में है। Stress, weakness, acidity, obesity, hair fall, skin की हर परेशानियों का एक ही हल। Ashwell life, diabetes free life.
जिले एडीएम कुछ मामलों में डीएम के समान पावर रखते हैं। जब कभी भी जिले में डीएम नहीं होता है तो उसके अनुपस्थिति में एडीएम ही पूरा कार्यभार संभालता है। कई बार जिले में डीएम के पास अधिक काम होता है तो कुछ कामों को एडीएम को सौंप दिया जाता है, लेकिन ज़्यादातर एडीएम पूरे जिले के रेवेन्यू से संबंधित कार्य का निपटान करते हैं। अगर आप में से कोई भी एडीएम के पद पर नौकरी करना चाहते हैं तो उन्हें चयन प्रक्रिया से संबंधित तमाम जानकारी के बारे में आप ज़रूर जानना चाहेंगे, जो कि आज हम आपको बताते हैं। यूपीएससी और पीसीएस के जरिए होता है चयन। आईएएस अधिकारी और पीसीएस अधिकारी बनना लाखों युवाओं का सपना होता है। इसे भारत में और राज्य में सबसे प्रतिष्ठित करियर में से एक माना जाता है। आईएएस अधिकारी के रूप में करियर विभिन्न चुनौतियों और जिम्मेदारियों के साथ आता है। जब किसी उम्मीदवार का चयन यूपीएससी के जरिए होता है तो उसमें से जिसका अच्छा रैंक होता है उसे आईएएस कैडर दिया जाता है। जब कोई आईएएस ऑफिसर अपना ट्रेनिंग पूरा करके ज्वाइन करता है तब उन्हें किसी राज्य में एसडीएम के तौर पर नियुक्त किया जाता है। इसके बाद कई सालों तक काम करने के बाद उन्हें एडीएम यानी एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पद पर प्रमोट किया जाता है। ठीक ऐसे ही जब पीसीएस ऑफिसर अपना ट्रेनिंग पूरा कर कर आते हैं तब उन्हें आमतौर पर डिविजनल मजिस्ट्रेट एसडीएम के तौर पर कार्यभार दिया जाता है। बाद में फिर इसे सिटी मजिस्ट्रेट पर प्रमोट किया जाता है। इसके बाद ही उन्हें एडीएम या एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के रूप में प्रमोशन दिया जाता है। अधिकांश जिलों में एडीएम के दो से तीन पद हैं। उनमें से सबसे आम है एडीएम सिटी और एडीएम वित्त राजस्व एवं एडीएम एग्जीक्यूटिव है।
एडीएम बनने के लिए क्या पास करना होता है और कौन सा परीक्षा देना होता है, आइए बताते हैं। एडीएम के पदों पर सीधी नियुक्ति नहीं की जाती है, यह प्रमोशन से बनने वाला पद है। लेकिन यहाँ तक पहुँचने के लिए सबसे पहले आपको यूपीएससी या राज्य द्वारा आयोजित होने वाली पीसीएस की परीक्षा पास करनी होती है। हर साल यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा और राज्य सिविल सेवा परीक्षा आयोजित की जाती है। इसके लिए उम्मीदवारों को प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू की परीक्षा को पास करना होता है। इसके बाद ही एडीएम बनने के पहले पड़ाव को पार किया जाता है। एडीएम के पदों तक पहुंचने के लिए आयोजित होने वाली परीक्षा के लिए उम्मीदवारों को किसी भी स्ट्रीम से 50 प्रतिशत अंकों के साथ ग्रेजुएट होना चाहिए। सामान्य वर्ग के उम्मीदवार बत्तीस वर्ष की आयु तक छः प्रयासों के लिए योग्य हैं। ओबीसी श्रेणी से संबंधित उम्मीदवार 35 वर्ष की आयु तक नौ प्रयासों के लिए योग्य हैं। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति वर्ग से संबंधित उम्मीदवार सैंतीस वर्ष की आयु तक जितनी बार चाहे उतनी बार परीक्षा दे सकते हैं। वहीं विभिन्न राज्यों में राज्य सिविल सेवा परीक्षा के लिए आयु सीमा अलग अलग हो सकते हैं। एडीएम सतर्कता अधिकारी के रूप में कार्य करने और अनधिकृत भूमि कब्जाधारियों को बेदखल करने के लिए जिम्मेदार है। वह collector, additional collector, additional revenue collector के रूप में कार्य करता है। वह जिला आपदा प्रबंधन समिति के सीईओ के रूप में भी कार्य करता है या एडीएम डिप्टी सेक्रेटरी या अंडर सेक्रेटरी के समान रैंक का अधिकारी होता है, जिसके पास आमतौर पर पाँच से आठ साल का अनुभव होता है। उनका मासिक सैलरी लगभग सड़सठ हज़ार सात सौ रुपये होते हैं।